दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है अपने YouTube channel success rojgar में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करेंगे बिहार के अड़तीसों जिला में ये भर्ती आ चुका है और ये जो भर्ती है बिहार पंचायती राज विभाग के अंतर्गत निकाली गई है, जिसमें आपको बताने वाले हैं कि इसमें कई तरह के भर्ती के बारे में यहाँ पे जानकारी दिया गया है। और इसमें आपको सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट यहाँ पे बताना चाहूँगा कि बिहार ग्राम कचहरी सचिव पदों के लिए भर्ती आई हुई है, जिसमें 1400 पदों पर यहाँ पे बहाली के बारे में जिक्र किया गया है। साथ ही साथ आपको पूरी जानकारी देंगे कि इसमें और कौन-कौन से भर्ती है, इसके लिए क्या सिलेबस है, योग्यता क्या रहेगी, चयन प्रक्रिया क्या है, अप्लाई कब से होगा, वो सभी जानकारी ए टू जेड यहाँ पे आपको इस वीडियो में क्लियर करके बताने वाले हैं। सो सबसे पहले दोस्तों आपसे बस एक ही रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आपको कंप्लीट जानकारी मैं यहाँ पे प्रोवाइड करा सकूँ। चलिए दोस्तों आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं और सबसे पहले चलते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पे और ऑफिशियल वेबसाइट की हेल्प से आपको पूरी जानकारी यहाँ पे बताने वाले हैं। सो जैसा कि दोस्तों आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि हम लोग आ चुके हैं ऑफिशियल जो इसके वेबसाइट है वहाँ पे, और यहाँ पे आप देख पाएंगे तो बिहार ग्राम कचहरी सचिव भर्ती 2024 को लेकर ये नोटिफिकेशन और इस नोटिस में पूरा जानकारी यहाँ पे दिया गया है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप देख सकते हैं कि पंचायती राज विभाग की ओर से एक बड़ी अपडेट सामने आ रही है। इस अपडेट के अनुसार पंचायती राज विभाग के अंतर्गत ग्राम कचहरी सचिव के 1400 पदों पर भर्ती की जा रही है। इस भर्ती को लेकर आधिकारिक अधिसूचना जारी कर दी गई है। इन, आ, की इन पदों के लिए कौन आवेदन कर सकता है और उनके लिए शैक्षिक योग्यता क्या है, साथ ही इन पदों पर भर्ती किस तरह से की जाएगी, इसकी भी जानकारी सामने आ गई है। तो यहाँ पे कंप्लीट जानकारी ए टू जेड बताने वाले हैं। सो यहाँ पे आप देखेंगे तो सबसे पहला जो यहाँ पे आप देखने को मिल रहा है कि पोस्ट नेम, पोस्ट नेम क्या है, कचहरी सचिव की पोस्ट है, जिसमें टोटल पोस्ट की बात करें तो 1400 पोस्ट है और डिपार्टमेंट की बात करें तो पंचायती राज विभाग के माध्यम से यहाँ पे भर्ती बताई गई है। और ऑफिशियल वेबसाइट यहाँ पे देखेंगे तो state dot Bihar dot G O V dot in, apply mode यहाँ पे बताया जा रहा है कि अपडेटेड सून और अप्लाई ओपन कब से तो रीड आर्टिकल यहाँ पे बताया गया है। तो सारी जानकारी यहाँ पे आपको देने वाले हैं। सबसे पहले जो यहाँ पे आप देखेंगे तो ये जो नोटिफिकेशन प्रकाशित किया गया है ये न्यूज़पेपर के माध्यम से प्रकाशित किया गया है, वो भी आपको जानकारी देंगे। यहाँ पे आप देखेंगे तो लिखा गया है कि पंचायती राज विभाग ने ग्राम कचहरी में दो अलग अलग पदों पर भर्ती निकाली है, जिसमें न्याय मित्र और कचहरी सचिव के पद को रखा गया है। राज्य के आठ आठ हजार छप्पन ग्राम कचहरी में से न्याय मित्र के पाँच हजार आठ सौ छब्बीस पद ही कार्यरत है, जिसमें से दो हजार दो सौ तीस पद रिक्त है, जबकि कचहरी सचिव के छः हजार छः सौ छप्पन पद भरे हुए हैं और चौदह सौ पद रिक्त है। कहा गया है कि दोनों पदों पर दो महीने के अंदर भर्ती कर ली जाएगी, जिससे न्याय मित्र के पद पर संविदा के आधार पर भर्ती की जाएगी, जैसा कि यहाँ पे आप सभी लोग देख पा रहे हैं। इसके साथ साथ यहाँ पे आगे बताया गया है दोस्तों, हालांकि पंचायती राज विभाग के द्वारा दो अलग अलग पदों पर भर्ती निकाली गई है, लेकिन इस पोस्ट में केवल आपको बिहार ग्राम कचहरी सचिव भर्ती 2024 के बारे में जानकारी देने वाले हैं।
देने वाले हैं। तो यहाँ पे आप वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। सो यहाँ पे कचहरी सचिव के पदों की बात करें तो जिला वाइज यहाँ पे सीट निकाला गया है कि किस जिला में आपको कितना सीट देखने को मिल रहा है, इसका आप देख पाएंगे। तो यहाँ पे सारा डिटेल्स में डेटा दिया गया है कि अररिया डिस्ट्रिक्ट में सचिव के लिए छियालीस सीट है, अरवल में चौदह सीट है, औरंगाबाद में छः सीट है, मधेपुरा में पाँच, मधुबनी में बासठ, मुंगेर में चार। इस तरीके से यहाँ पे पूरे जिला का यहाँ पे लिस्ट दिया गया है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। और यहाँ पे बताया गया कि भर्ती कब और कैसे होगी, तो यहाँ पे वो भी जानकारी आपको बता देते हैं कि अगर बात करें कि यह भर्ती कब तक होगी तो विभाग के द्वारा निर्देश दिया गया है कि इन पदों पर भर्ती दो महीने के भीतर लिए जा सकते हैं। मतलब कि इन पदों पर भर्ती दो महीने के अंदर आवेदन शुरू किया जा सकता है। जैसे इस भर्ती से जुड़ी कोई भी जानकारी आती है आपको वीडियो देखने को मिल जाएगा। इसके साथ साथ यहाँ पे आपको बताना चाहेंगे कि एजुकेशनल क्वालिफिकेशन इसके लिए क्या होना चाहिए। तो कचहरी सचिव के लिए यहाँ पे आप देखेंगे अर्हता तो भारत का नागरिक तथा बिहार राज्य के अस्थायी निवासी होना जरूरी है। जैसा कि यहाँ पे देख सकते हैं बिहार राज्य के संबंधित ग्राम पंचायत का होना जरूरी है। निवास की बात करें तो बिहार राज्य के संबंधित ग्राम पंचायत का निवासी होना जरूरी है। और इसके लिए जो आपको बात करें प्राप्त शैक्षिक योग्यता की तो इंटरमीडिएट यानी टेन प्लस टू उत्तीर्ण पास होना कंपलसरी है। सो यहाँ पे टेन प्लस टू पास होना कंपलसरी है। और यहाँ पे बताया गया है कि द्वारा घोषित समचक समकक्ष अर्हता परंतु स्नातक डिग्री धारक या राज्य सरकार द्वारा इसके सम, समकक्ष घोषित अर्हता धारक अभ्यर्थी को मेधा क्रम अवधारणा में अधिमानता दी जाएगी, जैसा कि यहाँ पे आप सभी लोग देख पा रहे हैं। सो यहाँ पे बात करें तो यही वो नोटिफिकेशन है जो कि न्यूज़पेपर के माध्यम से प्रकाशित किया गया है, जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं। और यहाँ पे साफ बताया गया कि राज्य भर में आठ हज़ार छप्पन ग्राम कचहरी में मात्र पाँच हज़ार आठ सौ छब्बीस पद ही न्याय मित्र है कार्यरत, बाकी जो सीट है वो बचा हुआ है। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि न्याय मित्र कचहरी सचिव के तीन हज़ार छः सौ तीस पदों पर दो माह में बहाली आपको देखने को मिलेगी, जैसा कि यहाँ पे बताया गया है। और एक जो भर्ती आपको, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि पंचायतों को 6570 लेखापाल सह IT सहायक अक्टूबर तक मिलेंगे, तो इस पे ऑलरेडी हमने डिटेल्स में आपको वीडियो बनाकर बताया था कि इसकी भर्ती को लेकर जो नोटिफिकेशन प्रकाशित किया गया था उसमें, तो यहाँ पे इसकी भी आपको वो जानकारी वीडियो में बताया था। फिलहाल यहाँ पे जो न्यूज़पेपर के माध्यम से बताया गया है इसके बारे में, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो साफ लिखा गया है कि राज्य के पंचायतों में कामकाज तेजी से निपटाए जाएंगे। इसके लिए अक्टूबर तक पंचायतों में 6570 लेखापाल सह IT सहायक नियुक्त हो जाएंगे। एजेंसी के माध्यम से इनकी नियुक्ति प्रक्रिया चल रही है। जुलाई के प्रथम सप्ताह में बहाली के लिए ऑनलाइन परीक्षा ली जाएगी। परीक्षा में अकाउंटेंट से जुड़े सवाल होगी और आवेदन करने वाले अभ्यर्थी का चयन कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट के आधार पर होगा। कुल पदों में पुरुष के लिए 4270 पद है, जबकि महिला अभ्यर्थी के लिए तेईस सौ पद है। शैक्षिक योग्यता बीकॉम या एमकॉम या सीए इंटर वाले तिहत्तर तिहत्तर हज़ार नौ सौ बावन अभ्यर्थी ने 9 जून अंतिम तिथि तक ऑनलाइन आवेदन दिया है। परीक्षा gram swaraj yojna society के माध्यम से मानव संसाधन आउटसोर्स एजेंसी के माध्यम से ली जाएगी। आवेदन और परीक्षा से जुड़ी जानकारी अभ्यर्थी को W W W dot B G S Y S dot Bihar dot G O V dot in पर मिलेगा, जो कि यहाँ पे साफ बताया गया है। और यहाँ पे बात करें कि आठ हज़ार छप्पन ग्राम कचहरी में से मात्र पाँच हज़ार आठ सौ छब्बीस पद पर ही न्याय मित्र कार्यरत है। बाकी जो बचे दो हज़ार दो सौ तीस पद रिक्त है, जबकि ग्राम कचहरी सचिव के छः हज़ार छः सौ छप्पन पद भरे हुए और चौदह सौ पद खाली है। तो इन दोनों बहाली पदों को दो महीने के भीतर भरने के भरने के लिए कहा गया है, जो कि यहाँ पे आप सभी लोग देख सकते हैं। मतलब साठ दिनों के भीतर यहाँ पे भरने के लिए कहा गया है। और दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि इस वीडियो में ऑलमोस्ट आपको सभी जानकारी प्रोवाइड कर दिए हैं। वीडियो पसंद आती है तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि आप सभी लोगों को इसी तरीके का वीडियो हम आपको प्रोवाइड करते रहे। बाकी आपको इस भर्ती प्रक्रिया के बारे में और भी अधिक जानकारी है या फिर कोई लेटेस्ट नोटिफिकेशन निकल कर आता है तो वो हम अपने वीडियो के माध्यम से आपको बताएंगे ही। आपको और अधिक जानकारी है तो आप वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में हमें भी जानकारी प्रोवाइड कर सकते हैं। सो, आज की इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आए तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम मिलते हैं इस तरह के एक और नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बने हमारे साथ। Wish you all the best and love you all.